कहते हैं कोई भी बड़ा कार्य एक दिन में नहीं होता है, लेकिन लगातार कोशिश करते रहने से एक दिन जरूर हो जाता है। PVR Study की शुरुआत जब मैंने किया था तब स्टार्टिंग में जीरो सब्सक्राइबर और जीरो व्यूअर आते थे, फिर भी मैं लगातार करता गया और आपको पता है कि तीन से चार साल में चार से पाँच लाख बच्चे जुड़े, जिसमें से हज़ारों बच्चों के वो सपने पूरा हो सके जो टीचर बनना चाहते थे, नीट जेई की प्रिपरेशन कर रहे थे, एडमिशन चाहते थे, या वो कुछ और उद्देश्य लेकर आए थे, कोई बिजनेस करने वाला जिसको कैलकुलेशन नहीं आता, जोड़ना घटाना हिसाब किताब नहीं करना आता है, हुँ? अपनी ही दुकान है उस पर बैठता है, सौदे का हिसाब किताब नहीं कर पाता। तो ये सब मैथ तो आनी चाहिए, क्योंकि मैथ ही तो ज़िंदगी है। सोना जागना उठना बैठना, कितना बजे सोए हो कितना बजे उठे हो, टाइम देखते हो, टाइम गणित के रूप में ही दिखता है ना, छः बजे, छः जीरो जीरो। तो हर जगह भैया कहीं रुपया पैसा किसी से लेते हो देते हो, क्योंकि बिना पैसे के तो आजकल होता नहीं कुछ, है ना, तो उसमें भी गणित ही लगती है। किसी का जन्म होता, बर्थडे मनाते हो, उसका डेट ऑफ बर्थ याद करते हो, उसमें भी गणित ही लगती है। किसी की मृत्यु हो जाती है दुर्भाग्यवश, उसका भी डेट होता है, उसकी भी हर मतलब फंक्शन जो भी चीज़ें होती हैं एक शेड्यूल करते हो, वो भी मैथ की भाषा में ही हर चीज़ होता है ना। तो मैथ से पीछा नहीं छुड़ा सकते। मैथ बहुत ही प्यारा सब्जेक्ट है, इससे थोड़ा थोड़ा सा ना मोहब्बत करना होगा, प्यार करना होगा। और कहते हैं कि हम किसी को प्यार से कुछ भी करवा सकते हैं, है ना, तो बस वही इसके साथ करना है। हेलो साथियों, मैं rajkumar आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आ, इतने ज्ञान के बाद अब आज मैं आपको बहुत सारी चीज़ दिखाने वाला हूं। कहोगे ये सब क्या होने वाला आज आज यहाँ पर ये सब बटोर के काहे को रखे हो, मेरे हाथ में नहीं आ रहा। वैसे मैं बहुत कुछ यहाँ लिया हूँ। ये देख रहे हो, अब कहोगे ये सब का है, अभी सब दिखाऊंगा। एक और भी मैं लिया हूँ साथ में, ये ये बैडमिंटन खेलने वाला नहीं है, ये कुछ और है, आप समझ गए होंगे, है ना। तो ये सब मैं दिखाऊंगा साथियों। ये है क्लास सेकंड की मैथ, और बच्चे तो दिल के सच्चे होते हैं। वैसे मैं बच्चों के लिए नहीं पढ़ा रहा हूँ, एक बात याद रखना, अगर आप इस वीडियो को कहीं और डेमो के रूप में देख पा रहे हैं याद रखें ये बच्चों के लिए नहीं है, ये बच्चे वालों के लिए है। अगर आप गार्जियन हैं, अपने बच्चे को पढ़ाना चाहते हैं तो आप इसे ज्वाइन करके सीख करके अपने बच्चे को सिखा सकते हैं। लेकिन बच्चों को डायरेक्ट हमारे खोपड़ी ब्लॉक पटक देंगे तो भैया निवेदन है, बुरा नहीं मानिएगा मेरी बात को, हो नहीं पाता है, क्योंकि बच्चे फ़ोन से ऑनलाइन या वीडियो या कैसे भी समझ नहीं पाते हैं। उनके लिए बराबर में बगल में एक बंदा होना चाहिए, तब हो पाता है। तो आप सीख के सिखा सकते हैं। क्लास सेकेंड, थर्ड और फोर, फाइव तक अगर आपका मैथ सीखने का उद्देश्य है और बहुत जल्दी जल्दी आप सीखना चाहते हैं तो ये आपके काम का नहीं है। इसके ऊपर आप देखेंगे आपके काम का रहेगा, ठीक है। क्लास सिक्स सेवन एट से अगर आप जल्दी चाहते हैं तो उसको देखिए। बाकी अगर आपका उद्देश्य है कि नहीं मुझे बिल्कुल जीरो से सीखना है वन क्लास से, तो वो तो मैं कर ही रहा हूँ, हम सिखाएंगे, बस हमारे साथ आप बने रहिएगा।
क्लास सेकंड का मैथ होगा। आ, इसमें जो कुछ आप पढ़ लिए उसके आगे। आ, आज हम देखेंगे पहले रोल करना या लुढ़कना। आपने सुना होगा ना, रोल देखा है, कहते हैं egg roll, veg roll, non veg roll. तो रोल सुन करके कुछ आपके दिमाग में ख्याल आ रहा है कि नहीं आ रहा है? नहीं आ रहा है। आपने रोड लो रोलर, रोड रोलर सुना है, जिसे पहले लोलर बोलते थे हम लोग छोटे थे। अरे जो सड़क वड़क बनती है तो उसको दबाता नहीं गिट्टी, ये सब समझने वाली बात है, इसमें कुछ हाई फाई नहीं करेंगे। सुनिए, उसको रोलर या जो इग का रोल बनता है, रोल काहे बोलते हैं? क्योंकि वो रोल कर सकता है। जैसे देखो ये रोल कर सकता है, इसको मैं ऐसे भी छोड़ूं तो ऐसे देखो ये ढनंग जाएगी ना, फोड़ना नहीं इसको, गिर जाएगी फुट जाएगी। ये रोल हो रहा है ना, इसका मतलब होता है लुढ़कना एक प्रकार से हिंदी में, जहाँ तक मुझे पता है। इंग्लिश समझो क्योंकि छोटे छोटे शब्द की जो है हिंदी बड़ी खतरनाक है। तो रोल हो रहा है ना ये, अगर मैं इसको ऐसे कहूँ तो ऐसे रोल होगा, ये ऐसे रोल होगा नहीं ना। इसे फिसलना बोलते हैं या एक प्रकार से स्लाइड बोलते हैं, ठीक है। जैसे हमने फ़ोन लिया, फ़ोन में हम ऐसे ऐसे करते हैं तो क्या होता है, स्लाइड होता है। जैसे रील वगैरह देखते हैं आजकल, व्हाट्सअप स्टेटस वगैरह देखते हैं, कुछ भी करते हैं तो ऐसे ऐसे करते हैं ना, ऐसे ऐसे स्लाइड, ऐसे ऐसे है ना, फोटो देखते हैं तो ये स्लाइड है। रोल करना मतलब लुढ़क जाना। तो बहुत सारी ऐसी वस्तुएं हमारे जीवन में जो रोल भी कर सकती हैं और स्लाइड भी कर सकती हैं। कुछ ऐसी वस्तुएं हैं जो सिर्फ रोल कर सकती हैं, स्लाइड नहीं कर सकती। कुछ ऐसी वस्तुएं हैं जो सिर्फ स्लाइड कर सकती हैं, रोल नहीं कर सकती हैं। जैसे आप गेंद ले लो, बॉल, तो बॉल क्या कभी स्लाइड कर पाएगी कि ऐसे ऐसे फिसा लो उसको? नहीं ना। तो ज़बरदस्ती करोगे तो कुछ भी संभव है। बॉल अगर आप छोड़ोगे ढलान पे, हल्का सा उसको जोर लगाओगे तो ऐसे लुढ़कती हुई जाएगी, ढनकती हुई। अरे गेंद जो खेलते हो देखे हो ना, गोला होता है, ढनकता है ना। और अगर हम डिब्बे की बात करें, मान लो एक कोई भी डिब्बा आपको दिखाएं, चलो ये काफ़ी गंदा सा है यार, एक मिनट रुको, दिखाऊंगा ज़रूर मैं आपको। ये लो, ये डिब्बा है ना, क्या ये कभी रोल कर सकता है, यस या नो? बताओ, अपने मन में सोच लो, लिख लो, मैं लास्ट में आंसर भी बता दूंगा। अपने मन में सोच लो, अगर यूट्यूब पे डेमो देख पा रहे हो तो कमेंट करो। बाकी जो बच्चे हमारे ऐप में हैं वो डाउट सेक्शन वाले में ऐप में ही कमेंट कर दें, यस या नो। ये रोल कर सकती है, मतलब इसे गेंद के जैसे हम फेंक के लुढ़का सकते हैं? नहीं ना, ये स्लाइड कर सकती है। इसको यहाँ रख करके कहीं ऐसे कर सकते हैं, इसे स्लाइड करना बोलते हैं। जब ये ऐसे ऐसे घूमते हुए जाए, इसका मतलब रोल करना हुआ। समझ में आया ना? अब ज़बरदस्ती रोल कराओगे तो कर सकती है, लेकिन ये चारकोना टाइप का है तो ये रोल नहीं करेगी। अगर ये गोल होता एकदम बिल्कुल तो कर सकता था। जैसे एग्जाम्पल मैंने आपको उसमें दिखाया। और ये गिलास देख लो, ये गिलास भी रोल कर सकता है क्योंकि इसका जो है ये सिरा क्या है, गोलाकार ना, सिलेंडर आकार का जिसे बोलते हैं ये।
समझ में आया? तो दो चीज़ें आपको सीखना है, एक रोल करने वाली वस्तुएं, एक स्लाइड करने वाली वस्तुएं। तो आप मुझे कमेंट करके फटाफट बताओगे कौन कौन सी वस्तुएं हैं जो रोल कर सकती हैं, कौन कौन सी हैं जो स्लाइड कर सकती हैं। रोल करना मतलब लुढ़कना। उदाहरण के लिए इसका आप टीम कप्तान गेंद समझ सकते हो, जैसे गेंद, और फिसलना, सरकना या स्लाइड, उदाहरण के जैसे डिब्बा हो गया, बॉक्स हो गया। हाँ, अच्छा एक सिक्का है, ये बड़ा अजीब टाइप का चीज़ है, ये दोनों कर सकता है ना। अगर इसको हम ऐसे फिसला दें, ऐसे खड़ा खड़ा, दिख नहीं रहा होगा शायद, ऐसे देखो ऐसे, तो भैया ये स्लाइड भी कर सकता है, रोल भी कर सकता है, ये अलग अलग अवस्था में। अगर इसको ऐसे करें तो ये ढनगा दे तो ऐसे ये क्या करेगा, ढनगता हुआ चला जाएगा, मतलब रोल कर सकता है। लेकिन अगर पट्ट पड़ा है तो ऐसे खिसकाओगे तो स्लाइड भी कर सकता है। तो सिक्का क्या कर सकता है, रोल और स्लाइड दोनों कर सकता है। तो इस तरह से आपके मन में कितनी वस्तुएं आ रही हैं जो दोनों कर सकती हैं। ये चार्जर है, ये चार्जर है, देख रहे हो, ये मैक का है। ये क्या कर सकता है, रोल या स्लाइड। इसको क्या गेंद के जैसे ढनगाए तो ये उछलता चला जाएगा। तो यहाँ रोल का मतलब उछलना नहीं है, सिर्फ ऐसे ऐसे करते हुए जाना ऐसे। हाँ, ये कुछ दूर जा सकता है अगर ज़बरदस्ती फेंकोगे, बाकी ये नहीं, ऐसे घूमने वाला नहीं है क्योंकि चपटा हुआ है। तो ये क्या है, स्लाइड करने वाला है। इसको आप स्लाइड कर सकते हो, ऐसे रख के ऐसे फिसला सकते हो, ऐसे सर, समझ रहे हो? तो कुछ समझ में आया? ये डिब्बी है, ये ऐसे स्लाइड कर सकती है जैसे है, इसको ऐसे फिसला सकते हैं, जिसे सरकना बोलेंगे। इसको ऐसे लुढ़का देंगे तो ये क्या है, रोल करना। अब मुझे कमेंट करके बताओ पांच पांच ऐसी वस्तुएं जो रोल कर सकती हैं और जो स्लाइड कर सकती हैं, जल्दी बताओ। पांच ऐसी वस्तुओं का नाम सोचो जो सिर्फ और सिर्फ रोल कर सकती हैं, स्लाइड नहीं कर सकती। जैसे गेंद हो गया पहला। पांच ऐसी वस्तुएं बताओ जो सिर्फ स्लाइड कर सकती हैं, रोल नहीं कर सकती। जैसे ये ये सिर्फ स्लाइड कर सकती है, इसको कहीं से किसी फर्श पर रख के ऐसे मार दोगे ऐसे सर चला जाएगा, लेकिन ऐसा ऐसा नहीं जाएगा। इसको अगर तुम फेंको, कहो ऐसे फेंक दें और ऐसा ऐसा करके जाए, नहीं जाएगा ये। अगर कोई गेंद आप फेंकोगे तो गेंद ऐसी नहीं जाएगी सर चली जाए, गेंद ऐसे ऐसे घूमती हुई जाएगी। सही बोल रहा हूँ ना? तो कमेंट करके बताओ, पांच ऐसी वस्तुएं जो सिर्फ रोल कर सकती हैं, पांच ऐसी वस्तुएं जो सिर्फ स्लाइड कर सकती हैं, पांच ऐसी वस्तुएं जो रोल और स्लाइड दोनों कर सकती हैं। सोचो और बताओ। आगे बढ़ें। आ, इसके बारे में तो आप जान ही रहे हैं। ढोलक एग्जाम्पल देखो स्क्रीन पर भी लिखा है। लुढ़कना या रोल करने वाली वस्तुएं जैसे मटर के दाने हो गया, गेंद हो गया, सिक्का हो गया। बेलनाकार सतह से ढोलक भी रोल कर सकती है, आ, किसी एक सतह से गिलास या बॉटल भी रोल कर सकता है। हम्म, समझ में आया ना?
हमारे घर में बहुत सारी वस्तुएं होती हैं, लेकिन अब समझ गए होंगे अब काहे को ज़्यादा पकाएं। चलो आगे बढ़ते हैं, थोड़ा सा ज़्यादा हो रहा है काफ़ी ना, लेकिन समझना चाहिए चीज़ों को अच्छे से, क्योंकि अभी स्टार्टिंग है। ये स्लाइड करने वाली वस्तुएं मैंने बताई थी आपको, जैसे किताब वगैरह हो गई, ये भी वही चीज़ होती हैं। आगे साथियों, कॉइन स्पिन यानी गोलाकार घूमता हुआ सिक्का गेंद की तरह नजर आता है, बोलो हाँ या नहीं, जल्दी यस या नो। गेंद की तरह जो घूमता हुआ सिक्का है जिसे कॉइन स्पिन बोलते हैं, नचा करके छोड़ दिया कोई सिक्का, तो वो क्या गेंद की तरह नजर आता है? जैसे सिक्का है ना, ऐसे करते हैं ना, स्पिन कर देते हैं, ऐसे ऐसे घुमा देते हैं, पहले टास वगैरह होता था, इसे ऐसे सर ऐसे घूमता रहता है, तो क्या ये गेंद की तरह नजर आता है? अब यहाँ पर मैं घुमा के तो नहीं दिखा पाऊंगा, नहीं गिर जाएगा। हम्म, बताओ आता है ना? कोई सिक्का लो, उसको ऐसे नचा दो और वो नाचे अगर, तो लगता नहीं गोला गोला गेंद की तरह? यस, गेंद की तरह नजर आता है। अगला आंसर सोचना मैं लास्ट में बताऊंगा। अगला है, एक सिक्का रोल करेगा या स्लाइड करेगा? जल्दी फट से कमेंट करके बताओ। अगर आप ऐप में हो तो ऐप में जो सेक्शन है डाउट वाला उसमें कमेंट करो, उसमें आपका कमेंट जाएगा। और लाइव में अगर आप जुड़े हैं लाइव बैच में तो लाइव में भी जाएगा। चलो, एक सिक्का रोल करेगा या स्लाइड करेगा या दोनों करेगा? ऑप्शन सी है बोथ। बताओ ना यार, क्वेश्चन पढ़ रहे हो ना आप लोग। चलो फटाफट अगला, ग्रुप काउंटिंग, किसी वस्तुओं की ढेर को कैसे गिनते हैं, ये सिखाना है। हम्म आ, जैसे देखो इधर साइड में देखो मेरे भैया, देखो देखो आ, यहाँ दिख रहा है। जैसे मान लो मैंने ये बनाया, कहाँ है हमें खुद नहीं पता कहाँ है। आप लोग बताओ क्या बन रहा है ये, कमेंट करो फटाक दे भैया, बताओ ना कहाँ है। चलो ये क्या है? हम्म अगर इनको गिनना है तो कैसे गिनेंगे, जानते हो? अब बच्चे हैं अभी क्लास टू का पढ़ रहे हैं तो हम बच्चे ही मान के चल रहे हैं, भले आप चार पांच बच्चों के मम्मी पापा बन गए हैं, हमें उससे कोई मतलब नहीं, क्योंकि हम तो नहीं बने ना अभी। चलो फिर अभी हम बाकी हैं तो फिर मान लो कि आप भी बाकी हो। चलो भैया देखो इनको काउंटिंग कैसे करेंगे, छोटे बच्चों की क्लास है ना ये, मैंने आपको पहले बता दिया। अगर आपको सिर्फ इंपॉर्टेंट टॉपिक सीखना है जल्दी जल्दी तो आप सिक्स सेवन एट का मैथ पढ़िए बस, बाकी कुछ नहीं। आ, इनको कैसे गिने, अगर गिनना है, बच्चे को गिनाना है, एक एक लाइन का काउंट करते हैं, एक दो तीन, ये तीन हो गया, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार पाँच, ऐसे गिनते हैं। सेवन फाइव ट्वेल्व, समझ में आया? तो ये तरीका था काउंटिंग वाला। ऐसे और भी बहुत सारे ग्रुप मिलेंगे, आप ऐसे काउंट कर सकते हैं जुगाड़ से। हम्म, बात पक्की, कोई डाउट नहीं किसी को। अब बड़ा अच्छा चीज़ आया है गुरु, एकदम कह रहा कि आपके मुंह में जो दांत हैं, number of teeth in your mouth, वो मोर देन फोर्टी है या लेस देन फिफ्टी है, बताओ। चालीस से ज़्यादा है या पचास से कम है? जल्दी फटाफट आंसर सोचो और बताओ। आपके मुंह में जो दांत हैं वो चालीस से ज़्यादा हैं या पचास से कम है? अगर आप क्लास टू के बच्चे हैं, क्योंकि टू का पढ़ाया जा रहा है, अगर मान लेते हैं एक मिनट के लिए, तो हमें लगता है कि टू के बच्चों के मुंह में दांत आ जाते हैं क्या? आए रहते हैं यार, टू के बच्चे कुछ भी खा सकते हैं। हाँ, तो जो भी होंगे, तो देखो चालीस से ज़्यादा दांत तो किसी के मुंह में नहीं होते हैं इंसानों में, बत्तीस है होते मैंने सुना है। तो चालीस से ज़्यादा तो ये गलत हो जाएगा, यानी लेस देन फिफ्टी वाला सही होगा। अब फिफ्टी से कम, पचास से कम कुछ भी हो सकता है भाई, पचास से कम पाँच भी हो सकता है, अठारह भी हो सकता है, बीस भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। अगला क्या कह रहा है साथी मेरे, देखो कह रहा है number of seed in a orange, एक संतरे में कुल कितने बीज हो सकते हैं, लेस देन फिफ्टी या मोर देन फिफ्टी? संतरा आपने खाया है? अरे मौसमी की तरह होता है, मौसमी की तरह। तो उसमें जो बीज रहते हैं बीच बीच में, पहले हम लोग बचपन में एक परंपरा थी कि अगर तरबूज या संतरे का बीज खा लिया तो पेड़ में, मतलब पेट में पेड़ उगेगा, चिड़िया बैठेंगी उस पर आके बंदर कूदेंगे। क्या आपके मन में भी ऐसा ख्याल आता था? ऐसे डरवाते थे साथी लोग आपके? बाद में आके बताते थे बाहर खाने के बाद, भाई हम तो तरबूज खा रहे थे, पेट में ना बीज चला गया, पेड़ जमेगा। फिलहाल चलिए वो सब बचपन की बातें हैं, पीछे झांकने वालों का एक्सीडेंट हो जाता है, आगे देखते चलो, पीछे मत देखो। तो क्या होगा, संतरे में पचास से ज़्यादा बीज तो नहीं होते होंगे जहाँ तक मुझे लगता है, कम ही होते हैं, तो आप कह सकते हो लेस देन फिफ्टी, ये नंबर सही है इसका। एक माचिस स्टिक में कुल कितने आ, मतलब माचिस में कुल कितने स्टिक होते हैं? अरे तिल्ली जिसे बोलते हैं, जिसे जलाते हैं ऐसे, कितने? तीस से ज़्यादा या बीस से कम? बीस से कम तो अठारह अठारह होता है शायद, ज़्यादा ही होते होंगे ना, पता नहीं, गिन लेना। आ, क्योंकि आजकल जो है ना हर जगह महंगाई बढ़ रही, संख्या कम हो जा रही। हो सकता है मैं वीडियो जिस दिन बना रहा हूँ उस दिन बोल दूँ भैया तीस से ज़्यादा होती है, तो महंगाई बढ़ गई, माचिस कंपनियाँ पाँच पाँच तिल्ली देने लगी, तो क्या करेंगे हम, जो भी। और अगला बताना इसको सोच के, अपने घर में माचिस होगा गिन लेना। फोर क्वेश्चन है कि number of pencil in your class, आपकी क्लास में कुल कितनी पेंसिल है? देखिए मुझे जहाँ तक उम्मीद है, क्योंकि मैं बहुत छोटे बच्चों को तो क्लास देता ही नहीं हूँ, आप मैथ सीखने के लिए ही आए हैं, आप टीचर भर्ती के स्टूडेंट हैं, नीट जेई के हैं, एसएससी वाले हैं, रेलवे वाले हैं, बैंक वाले हैं, तो आपको अभी ये सब तो नहीं पढ़ना, लेकिन फिर भी बेसिक जीरो से पढ़ना, इसलिए मैं पढ़ाई दे रहा हूँ। तो भैया आपकी क्लास में याद कर लो, सोच लो कितने बच्चे रहते थे, कौन कहाँ बैठता था, लड़ाई कब होती थी कब नहीं होती थी। पैंतालीस से ज़्यादा पेंसिल होती थी क्या? हम अगर अपनी बात करें पर्सनली, क्लास टू में जब पढ़ते थे शायद दस बारह बच्चे रहे होंगे, तो लेस देन फोर्टी होगा हमारा आंसर। अब आप सोच सकते हो क्लास टू में आपके कितने बच्चे थे, मतलब आपके बच्चे नहीं, मतलब आपके साथ हमें, तो उसी तरह हो जाएगा ऑप्शन। <clears throat> पिछली कुछ यादें आ रही कि नहीं बताओ? <clears throat> बचपन वाली, जब कोई टेंशन नहीं हुआ करता था, हम्म, खिलौने टूटा करते थे जब दिल नहीं, <clears throat> है ना, तब बात ही कुछ अलग हुआ करती थी। कौन आ रहा है, कौन जा रहा है, कौन रो रहा है, कौन हंस रहा है, कौन खुशी है, कौन दुखी है, हमको कोई टेंशन नहीं लेने का है, अपने मस्त रहना है। घर में आग लगी है फिर भी बाहर खेल रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं, जल जाने दो, होता ना ऐसा। अगला देखिए पांचवा, number of spoke in a cycle wheel. Cycle के पहिए में कुल कितनी स्पोक में क्या बोलते हैं, number of spoke in cycle wheel, मतलब तिल्ली जिसे बोलते हैं ना, यही तो, कितनी होती है ये साइकिल या मोटरसाइकिल? देखो अब तो नहीं आती, पहले के मोटरसाइकिल में आती थी, आ, साइकिल में अभी भी आती है, बीच में लोहे की वो रहती नहीं राड जैसे पतली पतली स्टिक, उसी को स्पोक उसी को बोलते हैं। हम्म, तो जानते हो क्या है, एक एलॉई आती है, ए एल एल ओ आई, अब वही आती है बाइकों में अक्सर, उसमें तिल्ली नहीं रहती है, देखो उसमें अजीब टाइप का एक मेटल का रहता है कुछ ऐसे, तो बीस से ज़्यादा ही होता है शायद, हाँ बीस से ज़्यादा होता है साइकिल में, तो मोर देन ट्वेंटी होगा ऑप्शन। गिन लेना ये सारी चीज़ें, बचपन की यादें आ रही हैं, इसको पढ़ के यही सीखना है। अब पढ़ेंगे हैवियर एंड लाइटर, कौन भारी है कौन हल्का है। अब जैसे देखो मैं दस किलो का हूँ, सही सही बोल रहा हूँ? नहीं भैया दस किलो का नहीं हूँ, बताऊँगा भी नहीं कितने किलो का हूँ। चलो आप लोग बताना, इसमें अस्सी किलो वाले कौन है और एक सौ अस्सी वाले। हैवियर एंड लाइटर का मतलब यही है कि कौन चीज़ भारी है कौन चीज़ ज़्यादा है, मतलब हल्का है। जैसे मान लो मैं ये गिलाफा ले लिया, ये खाली है, अब क्या होगा, ये पचास ग्राम सौ ग्राम जो भी, हाँ, और अपना पानी वाला मग्गा ले लिया, अब कहोगे अरे ये तो इतना गंदा है, ये गंदा नहीं है, बहुत मेहनती है ये। इसमें एक लीटर पानी भर लिया तो क्या है, इससे वजन हो गया ना, यानी ये हैवियर हो गया, ये लाइटर हो गया ना। बताओ यस या नो? हम्म, हाथी का बच्चा और हाथी, हाथी हैवियर हो गया, उसका बच्चा लाइटर हो गया, बस। तो कौन भारी है कौन हल्का? एक वाटर का बॉटल या एक स्कूल का बैग?
बताओ बताओ कमेंट करके, देखो ऑप्शन है। तो भैया वाटर बॉटल स्कूल बैग में आता है, यानी स्कूल बैग बड़ा है। हमारे स्कूल में तो गुरुजी लोग इतने कसाई हुआ करते थे, मजाक में बोल रहा हूँ सॉरी, सारी किताब लेके आने को बोलते थे। इंटर की बात कर रहा हूँ मैं, बालाजी की फिजिक्स लगती थी और मनोहर जी की मैथ वगैरह, दोनों सेकंड फर्स्ट सेकंड पेपर तब हुआ करता था हम लोग का। इंटर 2013 और में था कब भैया, सारी किताब उताब मंगाते थे, सब लेके आओ। जो नहीं लेके आता था ना, बेइज्जती करते थे सीट के ऊपर खड़ा करके। अब ये मत सोचना कि वहाँ लड़कियाँ थी इसलिए बेइज्जती होती थी, लड़कियाँ हम लोग के दूर दूर नहीं फटका करती थी, क्योंकि हमारे कॉलेज में लड़कियाँ थी ही नहीं। सुल्तानपुर में एमजीएस इंटर कॉलेज है, सुल्तानपुर उत्तर प्रदेश में, महात्मा गांधी स्मारक इंटर कॉलेज, उसमें लड़कियाँ नहीं पढ़ती हैं साइंस वाले सेक्शन में, ठीक है, बाकी होंगी मुझे नहीं पता। तो ठीक है, ये सारी चीज़ें मैं क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि बैग का एक वेट बताने का यहाँ बात आ गई। तो बैग का वजन हम लोग का 10-15 किलो होता था, 15 नहीं होता था, बहुत ज़्यादा हो गया यार, इतना भी ना फेंको कि लोगों को विश्वास ना हो, मतलब फिर भी अंडर 10 के रहता था, 10 के अंदर, 5 से ज़्यादा हो जाता रहा होगा। तो ठीक है, फिलहाल स्कूल बैग ज़्यादा भारी होता है, बॉटल सस्ता हल्का होता है। बाइक या कार में कौन ज़्यादा भारी होता है, इसको तो आप खुद ही बताओ, बाइक भारी होती है या कार? ए भैया अब ना अब ना अब ना हम आपको रियल इमोशन दिखाएंगे, देखो। और एक चीज़ और, आज ही डिजिटल बोर्ड आ रहा है, ये लास्ट क्लास है मुझे लग रहा है इस वाइट बोर्ड की, इसके बाद आप डिजिटल बोर्ड पे देखोगे, लेकिन लड़ाई नहीं करना कि अब डिजिटल बोर्ड बोल के तो गंदा गंदा मोबाइल वाला वीडियो दे दिया। वीडियो मैं अपडेट कर रहा हूँ, अपडेट कर रहा हूँ, वीडियो पुराना हो या नया कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, क्योंकि भैया देखो अभी आगे आप जाओगे हो सकता है पुराना वीडियो देखने को मिले, तो वीडियो पुराना या नया कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि आपका सिलेबस तो बदल नहीं रहा है, आपको सीखना है, चीज़ें क्लियर हों, हमारी कोशिश वो है बस, वीडियो की कोई टेंशन ना लिया करो। कैसा है इसमें देखिए क्या सीखना है, काउंटिंग टेंस, ध्यान से देखिए, मुझे मत देखिए। अब ये चिड़िया देखिए और ये जानवर देखिए जो दिख रहा है आपको, चिकन एंड क्लीवर फॉक्स। ध्यान देना मेरे भाई, यहाँ पे क्वेश्चन बन रहा है, पढ़ना और मुझे बताना। चलो, कह रहा है Tiklu farmer has many chicken in her farm, one day a clever fox saw the naughty chicken playing around. <coughs> देखो पहले एक चीज़ और सुन लो ए भैया, ये हिंदी में ही पढ़ा रहा हूँ, अब ना गरियाना की तो इंग्लिश में पढ़ाने लगा मास्टर वक्त तो अंग्रेजी आवे लगी, मैं हिंदी ही पढ़ा रहा हूँ, सब चीज़ का एक एक पॉइंट हिंदी ही बोल रहा हूँ, आपको इस कहानी से कोई मतलब नहीं जो इंग्लिश में लिखी है, आप समझने की कोशिश करो बस, ठीक है। चलिए इसमें क्वेश्चन बनेगा, दिमाग एक्टिव रखिए, उस क्वेश्चन का जवाब दीजिएगा बस। इस कहानी का पढ़ने का यही उद्देश्य है और कुछ नहीं। चलिए अब देखो भैया, बात हो रही कि एक चतुर लोमड़ी जो है, Tiklu farmer has many chicken, Tiklu एक क्या है, किसान है जिसके पास बहुत सारे चिकन है। चिकन मतलब जानते हो, अरे ये मुर्गी उर्गी एक बच्चा ना। One day a clever fox saw these naughty chicken playing around. एक दिन शरारती जो लोमड़ी थी उसने इन बच्चों को बाहर मैदान में खेलते हुए देख लिया। अब आगे देखो क्या होता है।
फ्रॉम that day, अच्छा ये दूसरा स्क्रीनशॉट है, रुको एक मिनट। हाँ, टिकलू थॉट ऑफ काउंटिंग, इसके बाद इसमें कुछ गड़बड़ है, रुको एक मिनट, स्क्रीनशॉट इन्होंने अरेंज नहीं किया शायद। हाँ ओके ठीक है, देख लिया। उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद वो चिकन को इसमें से निकाल निकाल के खाना शुरू कर दिया था। इसमें शायद वो पार्ट जो है इन्होंने मिस किया है, गायब कर दिया है, स्टोरी पूरा बनी नहीं पाई, ठीक है। तो एक मिनट रुक जाओ, थोड़ा सा मैं देख लेता हूँ क्या है स्टोरी, थोड़ा सा मिस हो रही बीच से। एक मिनट रुक जाओ, रुक जाओ भैया, रुक जाओ, रुक जाओ, रुक जाओ, बस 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 तुरंत देख रहा हूँ। ये सीखने वाली चीज़ें हैं, इसमें आनी चाहिए ना, बहुत ज़रूरी है। ये पैटर्न है, रीजनिंग का जन्म यहीं से होता है जो आप देख रहे हो। अभी दिखाऊंगा ये सब, समझाऊंगा अभी, बस हमारे साथ आप बने तो रहो ना प्यार से। ये स्टोरी ये गायब कर दिए लोग, टाइपिंग वालों को मैं कौन सा इनाम दूं। रुके रहो, रुके रहो, रुके रहो, नहीं नहीं मैं आ गया, आ गया, आ गया। हाँ ठीक है, जो था वो सही था, मैं थोड़ा कंफ्यूज था कि इसमें कुछ गायब हुआ, गायब नहीं हुआ, सब सही था। फालतू किसी को नहीं बोलना चाहिए बिना पूरे प्रूफ के साथ ना। चलो हाँ, तो कहाँ तक हुआ था, हम लोग पढ़ लिए थे कि ये टिक, टिकलू चिकन के बारे में पढ़ लिए थे, टिकलू के बारे में, इनके पास बहुत सारी चिकन थी और ये लोमड़ी ने एक दिन उनको बाहर खेलते हुए देख लिया। अब आगे क्या किया देखो, अब from that day she started stealing and eating chicken every day. उसी दिन से उसने क्या किया, चिकन को चुराना और खाना शुरू कर दिया। Tiklu came to know about it. Tiklu came मतलब टिकलू आया इनको जानने के लिए या गिनने के लिए, जो भी चीज़ें हैं। मुझे इंग्लिश बहुत अच्छे नहीं आती कि कहानी समझो बस, ठीक है। Tiklu came to know about it, Tiklu क्या किया, इनको जानने के लिए गिनने के लिए आया। शी आस्क्ड द फॉक्स, उसने लोमड़ी से पूछा, hey do you eat my chicken, क्या तुमने मेरी मुर्गियों को खाया है? वो कह रहा no dear, no dear, I am your friend, no dear I am your friend, how we can eat your chicken. नहीं प्रिय, नहीं प्राण प्रिय, मैं तो तुम्हारा मित्र हूँ, मैं तुम्हारी चिकन भला कैसे खा सकता हूँ? समझ रहे हो, कहानी है, अभी इसका आंसर देना, इसमें एक क्वेश्चन आ रहा बीच में। आगे देखो फिर क्या होता है। Tiklu thought of counting her chicken every morning and evening, but the chicken kept moving around her and there. Tiklu ने सोचा कि अब हम इन मुर्गियों को सुबह शाम गिनेंगे, जिससे ये लोमड़िया खाए तो मुझे पता चल जाए कितना खा लिया इसने। हाँ, सुबह भी गिनेंगे शाम को भी गिनेंगे। सुबह गिनेंगे अगर बीस थी, शाम को अगर अठारह बची, इसका मतलब दूध झटक गया।
समझ रहे हो? तो क्या किया, सुबह शाम गिनने को सोचा, लेकिन अब है तो मुर्गी के बच्चे ही, वो क्या कर रहे हैं, सुबह शाम गिनेगा क्या, कैसे गिनेगा, वो दौड़ रहे हैं भाई। एक ठो गिना उधर था, वो भाग के उधर चला गया फुदक के, वो दो बार गिन गया, हाँ, फिर इधर का उधर हो गया, तिल मिल हो गया, गिनता रहा दिन भर, गिन ही नहीं पाया। तो क्या किया उसने, एक आइडिया लगाया कि ये मुर्गी के बच्चे हैं, ये इसी में दौड़ते रहेंगे, इनको गिनेंगे कैसे, ऐसे पकड़ पकड़ के तो गिनेंगे नहीं एक ठोरे को। उसने क्या किया, अब यहीं पे मेन पॉइंट शुरू होता है, सुनना। She said I will put ten chicken in one basket and count them, and if I find any of them missing I will give you give the fox a tight flap. मतलब उसने सोचा कि अब मैं क्या करूँगा, दस दस चिकन को एक बॉक्स में रखूँगा, दस दस को एक बॉक्स में रखूँगा और एक कोठी गायब हुई ना तो इसकी खोपड़ी फोड़ दूंगा साले की। समझ रहे हो? वो कॉमेडी देखे नहीं हो? अरे कौन सी थी यार जिसमें कहता है खोपड़ी तोड़ दे, इसकी खोपड़ी तोड़ दे। तो क्या किया, अब उसने दस दस चिकन को एक एक बॉक्स में रखना शुरू कर दिया। अब कहानी मेन शुरू होती है, अब इसका जवाब दो, बाकी सब छोड़ो चिकन उकन का बारे में, मैं तो खाता नहीं भैया ये सब, जानवर कभी नहीं खाना चाहिए, मैं तो यही कहूँगा। भगवान ने इतनी सारी चीज़ें दे रखा धरती पर, ज़मीन पर, उनको खाओ, काहे को किसी का प्राण ले रहे हो आप। देखिए आगे, In the morning she counted her chicken. सुबह के समय उसने क्या किया, चिकन को काउंट किया। How many basket of ten chicken are there, अब बताओ, how many basket of ten chicken are there, जवाब दो। हाउ मेनी मतलब कितने basket of ten chicken are there, वहाँ दस चिकन के कितने बास्केट थे, फटाफट बताओ। अरे भैया पांच दिख नहीं रहा है, पांच बास्केट ही दिख रहा ना बाहर। अब डिजिटल बोर्ड आ गया होता तो मैं अभी इनको जो आपको दिख रही थी तस्वीरें से छू छू के बताता। उम्मीद है अगली क्लास आपके डिजिटल बोर्ड पे ही चलेगी। तेईस नवंबर को बोर्ड डिलीवरी हो रहा है, ये क्लास इक्कीस नवंबर को चल रही है, रिकॉर्ड हो रही है दो हज़ार बाईस को। एक बात याद रखना, क्लास पुरानी नहीं से कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। एनसीईआरटी का अगर पाठ्यक्रम बदलेगा जिस दिन, उस दिन मुझे बताना कि आज एनसीईआरटी बदल गया सर, अब ये क्लास पुरानी हो गई है, मैं बदल दूंगा सब। लेकिन अगर सिलेबस नहीं चेंज होता है साल दस साल बीस साल, तो एनसीईआरटी का अगर पैटर्न नहीं बदल रहा है तो कोई मतलब नहीं। आप ये मत सोचो कि इस क्लास पुरानी है नहीं है, कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। कोई दूध नहीं है सुबह का रखा शाम को फट गया ख़राब हो गया, ठीक है, सब्जी नहीं है सूख गई है। भाई पाँच में दो जोड़ोगे सात होगा, यही तो बचपन से हो रहा है। हमारे दादा परदादा भी पाँच दो सात जोड़ते थे, तब क्या कहेंगे मैं पुरानी हो गई, नहीं पढ़े इसको। समझ रहे हो ना, सोच बदलो, हम्म, देश बदलेगा। चलो तो पहले का आंसर हो गया पाँच, ठीक है। दूसरा, how many chicken are there in all.
आ, कुल कितने चिकन हैं, कुल टोटल जो आपको स्क्रीन पर दिख रहे हैं वो कितने चिकन हैं? तो देखो मेरा भैया, कुल चिकन कितने हैं, पाँच ही तो बॉक्स है, एक एक बॉक्स में दस दस भरे हैं, तो दस पच्चीस पचास हो गया, और चार बाहर कूद रहे हैं, दो इधर है दो उधर है, देखो दिख रहा है ना, तो पचास चार चौवन, यहाँ पे देखो लिखा भी गया है five zero fifty plus four, यानी आंसर कितना होगा फिफ्टी फोर ना, कितना होगा फिफ्टी फोर। समझ पाए? आगे बढ़े, चलो फिर। अच्छा लग रहा है ना कभी कभी बीच बीच में मेरी शक्ल देखते देखते। ए भाई मुझे छुपाओ तो पूरा छुपाओ, दिखाओ तो पूरा दिखाओ, ऐसी तड़प सही नहीं जाती कि आधा छुपा दो आधा दिखाओ। चलो आगे कह रहा है in the evening she counted the chicken again, there are dot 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 basket of chicken. बताओ अगली सुबह जब उसने आ, चिकन को काउंट किया तो कितने बास्केट दिखे? देखो अगली सुबह बास्केट दिख रही है भैया, स्क्रीन पे दिख रही ना, कल कितनी बास्केट थी अभी देख लो, लोमड़ी धोखा कर गई, लोमड़ी धोखा कर गई। अभी पीछे आपने देखा पांच बास्केट दिख रही थी ना, अब ये में भैया अगली सुबह चार बास्केट बची रह जाए, एक थी तो पूरा झट कर गया वो। इसका मतलब ये बड़ा धोखेबाज बंदा था, ये एक एक दिन में दस दस खा जाता था। और मुझे लगता है कि बाहर तीन ही कूद रही है, एक और खाया है, एक बाहर से भी लिया है, एक डिब्बा पूरा झटक गया, एक बाहर से भी झटक गया, यानी इसने क्या किया, कुल ग्यारह चिकन खा लिया है ना, ग्यारह झटक कर गया। अब देखो आगे कह रहा है there are basket of chicken कितनी है, चार है, तो पहले का ऑप्शन भरोगे आप फोर। देखो भैया मैं हिंदी ही पढ़ा रहा हूँ बाबू, बहुत से बच्चे कंफ्यूज रहते हैं, इंग्लिश बोल रहे हैं, मैं हिंदी सब बोल रहा हूँ, हिंदी आप लिख लो, वैसे इसको लिखने का कोई मतलब नहीं, सिर्फ आपका दिमाग चलना चाहिए, इसे समझना है बस। अगला, there are plus three equal chickens in all, कितना थ्री जोड़ें कि टोटल चिकन हो जाए भैया बताओ। देखो चार बॉक्स बचे हुए हैं, सुन रहे हो ना, चार बॉक्स बचे हैं, तो चार बॉक्स में कितने चिकन होंगे, एक बॉक्स में दस थे ना, तो चार बचे हैं तो चालीस हो गए, चालीस चिकन हो गए चार बॉक्स में, और इसमें प्लस तीन और जोड़ देना जो बाहर कूद रही हैं, एक उसकी खोपड़ी के पीछे है, दो ठीक आगे हैं, तो चालीस तीन तिरालीस, दूसरे में भर दोगे forty three chicken in all. ठीक है, आप लिखोगे कि वहाँ पर चालीस धन तीन बराबर तिरालीस मुर्गी के बच्चे थे। अगला last line fifty four minus dot dot equal chicken have been eaten by the fox. कितने चिकन ईट कर गया फॉक्सवा भैया, लोमड़िया कितना चिकन खा गई, चौवन में से कितने घटाओगे, हाँ जितने बच रहे हैं कितने, देखो चौवन में से ग्यारह घटाओगे ना, चौवन में से ग्यारह घटाओगे तो कितना आएगा, तिरालीस आएगा। हाँ चौवन दस चौवालीस तिरालीस, ठीक है। इलेवन सब्ट्रैक्ट करोगे, आगे फोर्टी थ्री लिखोगे, कितना, इलेवन सब्ट्रैक्ट करके लास्ट वाली लाइन में आगे फोर्टी थ्री लिखोगे। तभी मेरी बात को समझ पा रहे हो, जुड़ पा रहे हो मुझसे, कोई डाउट कोई कंफ्यूजन किसी को?
नहीं ना मेरे भैया? चलो फिर राजा आगे बढ़ जाओ। इस तरह से चिकन वाला लफड़ा ख़त्म हुआ। अब आपका एक नया चैप्टर शुरू हो रहा, पैटर्न। देखिए पैटर्न जो है ना, यहीं से इसकी शुरुआत होती है मैथ की, मतलब रीजनिंग की शुरू से। रीजनिंग की शुरुआत पैटर्न से होती है। तो ये पैटर्न के बारे में मैं आपको बताऊंगा बहुत अच्छे से। यहीं से रीजनिंग की शुरुआत होती है। हमारी कोशिश है कि इसको अलग कर देते हैं चैप्टर को, पैटर्न वाले को अलग कर दें, अच्छा रहेगा ना, क्योंकि इसमें कुछ नया है, कुछ अलग सीखने को मिलेगा, कुछ बढ़िया ज़्यादा रहेगा ये। ठीक है, तो इसे आप पढ़ेंगे अगला नेक्स्ट क्लास में, और वो क्लास जस्ट तुरंत प्ले हो रही है इसके बाद, अगर आप यूट्यूब पर देख रहे हैं, मतलब सॉरी एप्लीकेशन में है। एक चीज़ और बता दें साथियों, अगर आप इस क्लास को यूट्यूब पर डेमो के रूप में देख पा रहे हैं तो PVR study app में आए, एप्लीकेशन में आपको सिस्टम से पूरा क्लास मिलता है अच्छे से ढंग से, और आप प्यार से सीख सकते हो कम समय में। कोई डाउट है, कोई कन्फ्यूजन है, कोई टेंशन है तो बताओ। हम्म? तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए चैप्टर पैटर्न के साथ। क्लास टू का मैथ खत्म हो जाएगा, बस एक एक और वीडियो होगा बस, ज़्यादा ज़्यादा क्लास टू में ज़्यादा कुछ पढ़ना ही नहीं है।